Welcome back friends, this is Current Affairs Funda. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अल्फ़ाबेट सीरीज के कोडिंग एंड डिकोडिंग सेक्शन की। बेसिकली एक क्वेश्चन हमें दिया जाता है जिसमें एक प्रॉपर अल्फ़ाबेट की सीरीज होती है और उसके कुछ इंस्ट्रक्शंस होते हैं जिनके ऊपर हमें क्वेश्चंस के आंसर देने होते हैं। तो अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो आपकी आरआरबी एग्जाम्स और ibps clerk के रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वजह से मैं ये वीडियो आप तक पहले ला रहा हूँ। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, साथ में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो सबसे पहले क्या होता है, इसमें इंस्ट्रक्शंस हमें रीड करने होते हैं। यहाँ पर कहा गया है in the given series and based on three instructions you have to write the correct combinations. कहा गया है कि जो ये सीरीज दी हुई है इस सीरीज में कुछ अल्फाबेट्स हैं जिनको हमने नंबर और डिजिट और सिंबल में कोड किया हुआ है। फिर आपको इनके करेक्ट कॉम्बिनेशंस देने, लेकिन कुछ कंडीशंस याद रखनी है। पहली कंडीशन में कहा गया है if both the first and last letter in the group is vowel, मतलब कहा गया है कि अगर दोनों लेटर पहले और लास्ट दोनों लेटर अगर हमारे वॉवेल होंगे तब हम क्या करेंगे, उनका जो कोड करेंगे वो लास्ट लेटर के अकॉर्डिंग करेंगे। ये मैं आपको बताऊंगा कि इस कंडीशन को कैसे इसका ट्रीटमेंट करना होगा। फाइन, सपोज करना कि आपको एक नंबर दिया है जो ए से स्टार्ट है, एक कोई स्ट्रिंग ए से स्टार्ट है और वो एंड हो रही है ई पर एंड हो रही है। फाइन, तो ये पहला लेटर और ई वाला लेटर ये दोनों क्या हुए, वॉवेल हुए। अब इन दोनों वॉवेल को मुझे कैसे कोड करना है, इसमें कहा गया है both are to be coded as code for the last letter. जो भी ई का कोड होगा वही आपका कोड कहां पर हो जाएगा, ए के लिए हो जाएगा। मतलब दोनों एलिमेंट्स के लिए हम सेम कोड यूज करेंगे। सेकेंड कंडीशन में कहा गया है if both the first and last letter in the group are consonants, अगर दोनों लेटर पहले और लास्ट वाले किसी भी ग्रुप के कंसोनेंट होते हैं, कंसोनेंट का मतलब ए ई आई ओ यू के अलावा जो बचे हुए 21 लेटर होते हैं उसमें से कोई एक लेटर आएगा, तब क्या करना है, दोनों का ट्रीटमेंट, दोनों की कोडिंग क्या होगी, फर्स्ट लेटर के अकॉर्डिंग होगी। सपोज करिए कोई वर्ड are से स्टार्ट है और एंड हो रहा है एक्स पर, ओके, तो इन दोनों के लिए एक्स के लिए आप कौन सा कोड यूज करेंगे, जो कोड आप आर के लिए लिखेंगे इस डायग्राम से देखकर, आर के लिए डॉलर लिखा है तो वही डॉलर आप इसके एक्स के लिए भी यूज करेंगे। फाइन, ये इस इक्वेशन का मतलब है। थर्ड में कहा गया if the first letter in the group is consonants, अगर किसी भी ग्रुप का पहला लेटर कंसोनेंट है and the last letter is the group coded for the first and last letter is to be interchange. मतलब ये कहा गया है कि अगर पहला लेटर कंसोनेंट है और जो लास्ट लेटर है वो क्या है, वॉवेल है, ओके, पहला लेटर कंसोनेंट होगा, लास्ट लेटर वॉवेल होगा, तब आपको क्या करना है, दोनों को इंटरचेंज कर देना है। सपोज करा कि पहला लेटर आपका ए से स्टार्ट हुआ, दूसरा आपका लास्ट वाला आर से स्टार्ट होता है, तब हमें क्या करना है, आर की कोडिंग यहाँ पर आ जाएगी, ए की कोडिंग यहाँ पर आ जाएगी। कुछ ये जो मैंने तीन कॉम्बिनेशंस आपको दिए हैं ये बेसिक पैटर्न है, इस पर बहुत सारे और सेट बनेंगे जिसको हम इन फ्यूचर आप तक लाएंगे। तो आइए सबसे पहले क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। पहले क्वेश्चन में कहा गया है सेम सीरीज हमें यहाँ पर दी हुई है लेटर और डिजिट सिंबल्स की, अब इसमें मुझे इस वाले लेटर के लिए T M W E I K B इसके लिए देखना है क्या करना है। अब देखना, सबसे पहले यहाँ पर क्या दिया हुआ है, पहला लेटर आपका क्या है, ये हमारा कंसोनेंट है और बी भी हमारा कंसोनेंट है। तो जब दोनों लेटर हमारे कंसोनेंट होंगे, फाइन, तो हम इसमें कौन सी कंडीशन अप्लाई करेंगे, सेकंड वाली। इसमें लिखा है ना इफ वो the first and second letter is the consonant, जब दोनों कंसोनेंट होंगे तो मुझे कोड किसके लिए लिखना होगा, पहले वाले लेटर के लिए। Both are to be coded as the code for the first letter, ठीक है। जो पहले लेटर का कोड होगा वही हम पूरी स्ट्रिंग जो लास्ट और फर्स्ट के लिए कोड करेंगे। तो यहाँ पर टी और वी दोनों कंसोनेंट है, तो देखिए टी के लिए क्या कोड बेसिकली यहाँ पर हमारी लिस्ट में दिया हुआ है, टी के लिए कोड दिया है परसेंट, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जस्ट इसका ट्रांसफॉर्मेशन कर रहा हूँ, टी के लिए परसेंटेज दिया हुआ है और जो लास्ट में वी है इसके लिए क्या हो जाएगा, इसके लिए भी परसेंट हो जाएगा। अब हमें देखना है कि हमारे ऑप्शंस में ऐसे कौन से ऑप्शंस हैं जिसमें पहला परसेंट है और लास्ट वाला भी परसेंट है। केवल पहला ऑप्शन जो है इसमें स्टार्टिंग में परसेंट यूज हुआ है, लास्ट में परसेंट यूज हुआ है। सेकंड वाला ऑप्शन ये हमारा नहीं होगा, थर्ड वाला ये नहीं होगा, फोर्थ वाला ये भी नहीं होगा, लास्ट में एक नन ऑफ these दिया हो, इस वजह से मुझे इसकी कोडिंग कंप्लीट लिखनी होगी। अब देखो एम का मतलब क्या होगा, सिक्स होगा, डब्ल्यू का मतलब क्या होगा, वन होगा, और ई का मतलब क्या होगा, ये होगा हैश, और आई, आई का मतलब क्या होगा, कॉपीराइट, और इसके बाद में क्या दिया हुआ है, के, के का मतलब क्या होगा, के का मतलब होगा टू। तो यहाँ से हमारी स्ट्रिंग क्या बन के आई, percent six one hash copyright two और परसेंट। तो हमारा पहला वाला ऑप्शन ये हमारा करेक्ट हो गया, फाइन। अगर आपको नन ऑफ दीज नहीं दिया हुआ है तब हम आसानी से बीच की कोडिंग को बगैर सॉल्व करे हुए भी ये क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, इसमें कहा गया है E H N R M U F, आपको इसकी कोडिंग लिखनी है। पहला लेटर वॉवेल है और सेकंड लेटर क्या है, कंसोनेंट है, ओके। तो इसमें हमारी कौन सी कंडीशन, कोई भी कंडीशन इस तरह से नहीं कहती है कि अगर आपका पहला लेटर वॉवेल है दूसरा कंसोनेंट है तो उसके लिए आप क्या करोगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसमें कोई कंडीशन अप्लाई नहीं होगी क्योंकि पहले में बोथ के लिए दिया हुआ है, फर्स्ट और लास्ट अगर आपके वॉवेल हैं तब आप उनका क्या करेंगे, पहले लेटर की कोडिंग होगी। अगर फर्स्ट और लास्ट आपके कंसोनेंट है तो जो फर्स्ट लेटर है उसकी कोडिंग होगी, और अगर पहला लेटर कंसोनेंट है और दूसरा वॉवेल है, लेकिन इस क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया है, पहला लेटर वॉवेल है दूसरा कंसोनेंट है, और जो कोड लिखा हुआ है वो कहा गया है कि पहला अगर कंसोनेंट होगा और लास्ट वाला आपका वॉवेल होगा तब आप अब रूल नंबर थ्री अप्लाई करेंगे, लेकिन यहाँ कोई रूल अप्लाई नहीं होगा। डायरेक्ट जो A H N R M U F की कोडिंग दी है यही एज इट इज आप यहाँ पर कोडिंग कर देंगे। तो देखो ए का कोड क्या दिया हुआ है, ए का कोड दिया हुआ है आठ और एच का कोड क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है चार, और एस्ट्रिक का कोड क्या दिया हुआ है, सॉरी एन का कोड क्या दिया हुआ है, एस्ट्रिक।
तो देखो आठ चार एस्ट्रिक, आठ चार एस्ट्रिक, ये हमारे फर्स्ट और थ्री सिमिलर मिल रहे हैं, तो हमें देखना पड़ेगा इसमें ऑप्शंस कौन सा हमारा बनेगा। आठ चार एस्ट्रिक हो गया। अब इसके बाद में आर की कोडिंग को देखो, आर की कोडिंग किसमें होगी, डॉलर में, और इसके बाद में एम की कोडिंग किसमें होगी, सिक्स में, यू की कोडिंग किसमें होगी, एट द रेट में, और एफ की कोडिंग किसमें होगी, थ्री में। तो यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर थ्री यही हमारा एग्जैक्ट बैठता है, eight four asterisk dollar six at the rate three. Okay, तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। इन क्वेश्चंस में हमें केवल एक बार इंस्ट्रक्शन समझने होते हैं, अगर इंस्ट्रक्शंस एक बार समझ में आ जाते हैं फिर आसानी से क्वेश्चंस बनते जाएंगे। नंबर थर्ड क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, इसमें कहा गया है B N A W J P I, मतलब यहाँ पर हम रूल नंबर थ्री अप्लाई करेंगे, क्योंकि पहला हमारा क्या है, कंसोनेंट है, और लास्ट लेटर क्या है, बॉबल है। तो यहाँ पर जो स्टार्टिंग में इंस्ट्रक्शंस में रूल नंबर थ्री दिया था उसमें क्या कहा गया था कि फिर आप इनके अगर आपको पहला कंसोनेंट मिलता है और लास्ट लेटर आपको बॉबल मिलता है तो आप दोनों को इंटरचेंज कर देना। तो मैं क्या कहूँगा, बी के स्थान पर कौन आ जाएगा, आई आ जाएगा अब नया, और आई के स्थान पर कौन आ जाएगा, बी आ जाएगा। तो देखो आई के लिए क्या कोडिंग यूज हुई, आई के लिए कॉपीराइट कोड यूज हुआ है, तो अब हमारा कोड कॉपीराइट से स्टार्ट होगा, और बी जो वी के लिए क्या यूज हुआ है कोड यहाँ पर, वी के लिए यूज हुआ है नाइन, तो हमारा कॉपीराइट से स्टार्ट होगा और नाइन पर खत्म हो जाएगा। अब हम N A W J P, N के लिए देखिए क्या कोड लिखा हुआ है, एन के लिए कोड है एस्ट्रिक, एन के लिए एस्ट्रिक यूज हुआ होगा, ए के लिए ए टू यूज होगा, और उसके बाद में डब्ल्यू के लिए वन, और जे के लिए सेवन, और पी के लिए फाइव। तो हमारा कोड क्या निकल के आया है, कॉपीराइट एस्ट्रिक eight one seven five nine. अब यहाँ से ऑप्शन देखना, ऑप्शन नंबर आपका फोर, यही हमारा करेक्ट होगा यहाँ पर। फाइन। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ ऑप्शन नंबर क्वेश्चन फोर की, तो इसमें ई से स्टार्ट है और ए पर खत्म हो रहा है, मतलब कि दोनों आपके क्या है, बॉबल है। तो जब दोनों बॉबल हैं तो हमें क्या करना है, सबसे पहले दोनों बॉबल हैं तो रूल नंबर आपको वन अप्लाई करना है। और रूल नंबर वन में का क्या क्या कहा गया है कि आप सेकंड वाले के अकॉर्डिंग कोड करेंगे। तो देखो ए का कोड क्या है, ए के लिए हम कोड लिखेंगे एट, तो सबसे लास्ट में एट आएगा वैसे। और ई के लिए फर्स्ट वाले के लिए भी आपको पहला ही जो लास्ट लेटर का कोडिंग होगा वही यूज़ करना होगा, तो ई के लिए भी आपका एट हो जाएगा, क्योंकि दोनों क्या है बॉबल से स्टार्ट हो रहे हैं, पहला फर्स्ट और लास्ट लेटर हमारे क्या है बॉबल है यहाँ पर, तो दोनों एट एट से हो जाएंगे। फाइन। अब बीच में जो P M N J K A इसकी कोडिंग लिख दो। पी का मतलब क्या है फाइव, और एम का मतलब क्या है सिक्स, और एन का मतलब क्या है एस्ट्रिक, जे का मतलब क्या है सेवन, और के का मतलब क्या है टू। तो ये हमारा फाइनली कोड निकल कर आ जाएगा। ओके, तो यही बेसिक फंडामेंटल पैटर्न हमें हर एक क्वेश्चन में यूज़ करना होता है। अगर आपको ये कंसेप्ट समझ में आ जाता है, कंसेप्ट कुछ नहीं, that is called the reasoning. Reasoning है क्योंकि हमें इसमें सब कुछ जस्ट इंस्ट्रक्शंस के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस को देखना होता है। ओके, तो यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर टू ये हमारा करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट मूव करते हैं नंबर लास्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें कहा गया है आई से स्टार्ट है और पी पे खत्म होगा। देखो जब ये आई पर आई से स्टार्ट है और पी पर खत्म होगा तो इसमें कोई भी कंडीशन अप्लाई नहीं होगी, क्योंकि पहला बॉबल है और लास्ट वाला हमारा क्या है कंसोनेंट है। तो यहाँ पर ऐसा कोई रूल भी नहीं दिया था।
उन तीन रूलों में ये शामिल नहीं होता है, तो इस वजह से हम इसको कोई कंडीशन यहाँ अप्लाई नहीं होगी। डायरेक्ट आप आई का कोड क्या होता है, कॉपीराइट, और टी का कोड क्या है, परसेंट, और यू का कोड क्या है, एट द रेट, और एच का कोड क्या है, फोर, और के का कोड क्या है, टू, और आर का कोड क्या है, डॉलर, और पी का कोड क्या है, फाइव। ये कोड हमने फाइनली लिख दिया, तो यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर पहला जो है वही करेक्ट हो जाएगा। फाइन, ये पांच नंबर आप आसानी से ग्रैब कर सकते हैं और आरआरबी के क्लर्क और आरआरबी के पीओ और ibps clerk में इस तरह के क्वेश्चंस आने की उम्मीद है। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करके आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, साथ में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों आप हमारा फेसबुक का पेज और फेसबुक का ग्रुप दोनों ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक के पेज को ज्वाइन करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक को देख सकते हैं, वहाँ पर सारे लिंक दिए गए हैं। और पहली बार अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे ग्रुप में लाइव क्लासेस चलती हैं, जो आपका कोई डाउट्स है तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं क्वेश्चन फॉर्मेट में। सो थैंक यू फ्रेंड्स, इस वीडियो को सब्सक्राइब करें। Have a good day.